दो प्रोमिनेंट scar है आपके फेस पे, एक फोरहेड पे जो सामने अभी दिख रहा है और इसमें डिप्रेशन है, अच्छा खासा गड्ढा बना हुआ है, टिश्यू डिफेक्ट है बीच में। और दूसरा scar ये इस जगह right side of the face, ear के आगे, प्री ऑरिकुलर एरिया कहते हैं इसको टेक्निकली, तो यहाँ भी डिप्रेशन है। इस दोनों जगह हम लोग scar revision surgery with the use of C O two laser वो करेंगे। और हमारी कोशिश ये रहेगी कि scar पूरी तरह से ख़त्म हो जाए, जो डिप्रेशन है, गड्ढा है, वो भर जाए, बराबर हो जाए और टिश्यू यूनियन का कोई मार्क्स ना आए। आप हमारे यहाँ कैसे आए, कैसे पता चला यहाँ के बारे में?
यूट्यूब पे देखा था वीडियो।
तो क्या दिखा यहाँ, ठीक ठाक होता है इलाज, रिजल्ट मिलता है?
जी। यस।
तो आपका भी रिजल्ट मिलेगा। अभी आज का दिन है और फिर आगे जब आप जब मेरे पास मिलेंगे, कम से कम एक वीक और एक मंथ के बाद तो हर पेशेंट को मिलना होता है, तो उस टाइम भी हम लोग आपके रिजल्ट को देखेंगे कि ये डिप्रेशन भर चुका रहेगा।
हम्म।
तो जस्ट स्टार्ट करते हैं, पहले एक छोटी सी मार्किंग और फिर surgery. ये छोटी सी मार्किंग कर ली जाती है ताकि जो बीच का टिश्यू निकालना है वो अलग से डिमार्केटेड हो जाए। ये हो गई है आपकी scar revision surgery. इसी जगह पे एक scar था जो डिप्रेस्ड scar और दूसरा scar कुछ यहाँ। डे सेवन पे हम लोग इसके स्टिचेस निकालेंगे। अभी तो एक फेंट सा लाइन ऐसे दिख रहा है, लेकिन जब हम लोग स्टिचेस निकालेंगे तो दोनों मार्जिन आपस में एकदम यूनिफॉर्मली यूनाइटेड रहेगा। थर्टी फर्स्ट मार्च को surgery हुई थी। एक राइट साइड में, आइज के साइड में, इसी जगह पे एक डिप्रेस्ड scar, अभी हल्का सा स्क्रैच की तरह दिख रहा है, और दूसरा scar यहाँ पे फोरहेड पे, अगेन ये भी डिप्रेस्ड scar ही था, और यहाँ अभी लॉन्गिट्यूडनल ऊपर से नीचे एक हल्का सा लाइन और थोड़ा सा एलिवेशन दिख रहा है। ये विथ टाइम सेटल कर जाता है और थोड़ा डिलिबरेटली एलिवेट करके बनाते हैं, मतलब टिश्यू वहाँ डिपॉजिट करके एक्स्ट्रा रखते हैं हम लोग कि समय के साथ हर scar में जो टेंडेंसी होती है एक डिप्रेशन बनने का, एक गटर बनना, तो वो चीज़ नहीं हो और ये सेटल करके बराबर हो जाए। अभी एक सेशन हम लोग इसमें लेज़र करेंगे। आपको कैसा दिख रहा है पहले के कंपैरिजन में?
अच्छा।
पहले जैसे आपका दोनों scar था जो बहुत दूर दस फीट दूर से ही लोग आइडेंटिफाई कर लेंगे कि हाँ इनके फेस पे scar है, और अभी चार पाँच फीट दूर से रहने से बहुत ध्यान से, हाँ अगर नज़र डालेंगे तो हाँ कुछ स्क्रैच की तरह दिखेगा, और लेकिन दो तीन महीने में मेरा एजम्पशन है कि ये पूरी तरह से सेटल कर जाएगा। यहाँ तो बस थोड़ा सा पिगमेंटेशन है, ये बहुत अच्छा सेटल है, ये भी अच्छा है, बीच में एक हल्का सा लाइन जरूर दिख रहा है। लेज़र का सेशन बहुत इफेक्टिव होता है फॉलोअप में scar में। तो अभी हम लोग first session follow up laser treatment कर रहे हैं, सी ओ टू लेज़र का यूज़ करते हैं। एक डेढ़ महीने के बाद एक सेशन और शायद हम लोग करें इसमें, बस इतना।